दोस्तों, सोचिए अगर आपको एक पॉलिनाइजर वैरायटी की कीमत 200 से लेकर 250 रुपये प्रति किलो के हिसाब से मिल जाए तो आप क्या करेंगे? डेफिनेटली आपका जवाब होगा, हमें तो उस वैरायटी को अपने बगीचे में ज़रूर लगाना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल iGrow Apple में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही एक खास पॉलिनाइजर वैरायटी, जिसे Granny Smith Apple कहा जाता है, के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्रदान करेंगे। आप हैरान होंगे कि पिछले साल यानी 2019 में Granny Smith apple variety को शिमला और लुधियाना की मंडी में 200 से लेकर 250 रुपये प्रति किलो के हिसाब से दाम मिला था। अब इसके पीछे क्या कारण है, हम आपको कुछ पॉइंट्स में बताने की कोशिश करेंगे, तो इस वीडियो को कृपया अंत तक ज़रूर देखें अगर आप एक पॉलिनाइजर वैरायटी से अच्छी कमाई करना चाहते हैं। Granny Smith सेब की शुरुआत अठारह सौ अड़सठ में ऑस्ट्रेलिया हुई थी। इसका नाम मारिया एन स्मिथ, जो एक लेडी थी जिन्होंने सबसे पहले इस सेब को कल्टीवेशन के थ्रू तैयार किया था, के नाम पर पड़ा है। आज ये सेब पूरे विश्व भर में खरीदा और बेचा जाता है। Granny Smith सेब एक हल्के हरे रंग का खट्टे स्वाद वाला सेब है और इस सेब के मुख्यतः दो स्ट्रेन उपलब्ध है अभी तक मार्केट में। एक है नॉर्मल Granny Smith और दूसरा है Granny Smith Challenger. इन दोनों में खास फर्क यही है कि Granny Smith Challenger में वाइट कलर के स्पॉट्स दिखाई देते हैं, जो कि नॉर्मल Granny Smith में नहीं पाए जाते हैं, जबकि मार्केट में इन दोनों ही सेब का लगभग समान प्राइस मिलता है। Granny Smith सेब की मार्केट में अच्छी डिमांड का एक कारण है इसके बहुत सारे हेल्थ Benefits, जैसे Granny Smith सेब से कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल किया जा सकता है। यह सेब weight loss में हमारी मदद करता है। इसके अलावा इसमें vitamin A और सी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। एक खास बात Granny Smith Apple के बारे में यह भी है कि इस सेब को कुकिंग और बेकिंग में भी यूज़ किया जाता है। दोस्तों, Granny Smith Apple का बागवानों के लिए डबल बेनिफिट है। एक तो Granny Smith एक बहुत ही अच्छी पॉलिनाइजर वैरायटी है और साथ ही साथ इसमें फ्रूट सेटिंग अच्छी होती है और इसकी मार्केट वैल्यू भी बहुत अच्छी है। अगर हम इसको कंपेयर करें रॉयल से या फिर दूसरी पॉलिनाइजर वैरायटी जैसे गोल्डन डिलीशियस और रेड गोल्डन से, तो गोल्डन डिलीशियस और रेड गोल्डन एप्पल के रेट आपको कभी भी 500 से लेकर 700 रुपये प्रति बॉक्स, वह भी 25 किलो का बॉक्स से ज़्यादा शायद ही कभी मिलते हों और उनको बोरे में भरकर बेचना पड़ता है। Granny Smith Apple की पॉलिनेशन की विशेषता है कि इस, इसका फूल काफ़ी लंबे समय तक टिका रहता है और यह रॉयल सेब में होने वाली तीनों फ्लावरिंग यानी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्टेज की फ्लावरिंग को आसानी से कवर कर लेता है, क्योंकि इसकी फ्लावरिंग रेड गोल्डन सेब के बाद शुरू होती है और गोल्डन डिलीशियस सेब से पहले शुरू होती है। इस वजह से यह फ्लावरिंग की एक बड़ी रेंज को कवर करता है और इसकी पॉलिनेशन क्षमता दूसरी पॉलिनाइजर वैरायटी से काफ़ी ज़्यादा है। इसका फूल भी काफ़ी बड़ा होता है और एक ख़ास बात अगर इसके बारे में हम आपको बताएं तो Granny Smith Apple एक सेल्फ पॉलिनाइजिंग वैरायटी है, यानी जो अपना पॉलिनेशन खुद ही करता है। इसके लिए इसे किसी दूसरी वैरायटी की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो और इसमें फ्रूट सेटिंग भी फ्रूट सेटिंग की प्रॉब्लम भी नहीं आती है। हाँ, इतना ज़रूर है कि अगर आप इसके साथ कंपेटिबल वैरायटीज़ जैसे गोल्डन डिलीशियस और रेड गोल्डन लगाते हैं तो Granny Smith सेब में फ्रूट सेटिंग और भी अच्छी होती है। Granny Smith सेब को आप 8500 फुट की हाइट तक आसानी से लगा सकते हैं और इसकी हार्वेस्टिंग लगभग अक्टूबर महीने के अंत तक होती है, जो एलिवेशन के हिसाब से अलग अलग हो सकती है। Granny Smith सेब की एक विशेष बात है इसकी स्टोरेबिलिटी, यानी इसकी शेल्फ लाइफ। Granny Smith सेब को काफ़ी लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है, लगभग छः से सात महीने तक, या हो सकता है अगर अच्छी कंडीशन हो तो इससे भी अधिक समय तक इसे स्टोर किया जा सकता है। इसका दाना भी बहुत सख्त होता है और मोटी स्किन का दाना होता है, जिस वजह से यह आसानी से डैमेज नहीं हो पाता है। तो इन सब बातों को जानने के बाद आप समझ गए होंगे कि आपको Granny Smith सेब की वैरायटी को अपने बगीचे में क्यों लगाना चाहिए। Granny Smith सेब के विषय में हमने आपको कुछ खास बातें बताई इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और इस वैरायटी के बारे में आपको आपके क्या विचार हैं कृपया कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।